नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। Tata Chemical का शेयर बीते तीन ट्रेडिंग सेशंस में ऑलमोस्ट 30% भाग चुका है और शायद आप लोगों को पता चल चुका है ये शेयर क्यों भागा है। लेकिन अभी ये सवाल है कि क्या यहाँ पे लेना चाहिए, लेकिन उससे पहले मैं आपको कैलकुलेशन की मदद से कुछ इंटरेस्टिंग चीजें समझाना चाहूंगा। For an example Tata chemical को ही समझते हैं। Tata Chemical का शेयर क्यों भागा है अगर आपको पता है बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप समझ जाएंगे। Tata group ने अनाउंस करा है कि उनका IPO Tata Sons का आएगा। इनफैक्ट उन्होंने अनाउंस नहीं करा है, आरबीआई के रूल्स के अकॉर्डिंग अब इसको मार्केट में उतरना ही पड़ेगा, क्योंकि आरबीआई ने इसे एक अपर लेयर की एनबीएफसी घोषित कर दिया था 2023 सितंबर अक्टूबर में, जिसके बाद रूल है कि अगर आप अपर लेयर की एनबीएफसी बन जाते हो तो अगले दो सालों के अंदर आपका शेयर मार्केट में लिस्ट होना चाहिए, जिसके हिसाब से 2025 सितंबर तक Tata Sons का IPO बाजार में उतरना चाहिए। ये खबर आई दोबारा से, पहले आई थी तब भी थोड़ा बहुत Tata Chemical ने मूव दिया था, अभी दोबारा आई तो चल गया। अब IPO आ रहा है, इससे Tata Chemical क्यों चल रहा है इसको समझते हैं। देखिए Tata Sons का जो मार्केट कैप अनुमान लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है 11 लाख करोड़ का और पचपन हजार करोड़ का IPO आएगा। अगर 11 लाख माफ कीजिएगा दोस्तों, अगर 11 लाख करोड़ का IPO आ रहा है Tata Sons का, वैल्यूएशन 11 लाख करोड़ के रखे जा रहे हैं Tata Sons के, उसमें Tata Chemical 3% ओन करता है। कितना करता है? 3%। 11 लाख का 3% अगर मैं करने निकलूं मोटा मोटी तो 33,000 करोड़ हो जाएगा। लेकिन 11 लाख करोड़ को छोड़ देते हैं, अभी करंटली अराउंड 8 लाख करोड़ के समथिंग का मार्केट कैप जज किया जा रहा है अभी के हिसाब से, ओवरऑल 11 लाख करोड़ का माना जा रहा है। अगर 8 का भी देखें तो भी 24,000 करोड़ हो जाता है। और Tata Chemical का टोटल मार्केट कैप जो था ना दो दिन पहले, वो था आपका बाईस पच्चीस हजार करोड़ का। यानी कि Tata Chemical एक कंपनी में इन्वेस्टेड है, अगर वो अपने शेयर्स को बेच दे तो उसके पास पच्चीस हजार करोड़ के समथिंग आ जाएगा। और कंपनी का टोटल मार्केट कैप कितना था? पच्चीस हजार करोड़। तो यानी कि कंपनी का जो काम है, जो Tata Chemical बिजनेस कर रही है, उस बिजनेस की टोटल वैल्यू बाजार क्या आंक रहा है? जीरो। कंपनी जो प्रॉफिट कर रही है वो प्रॉफिट कहां जा रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये अंडर वैल्यू की कहानी थी, जिसके बाद बाजार ने कहा नहीं भाई साहब इसे अंडर वैल्यू नहीं, आप कहीं ना कहीं जाके रिवॉर्ड देना चाहिए, तो शेयर में उछाल मारा। ठीक है, अब एक और चीज, आज करंट हिसाब से देखा जाए तो तैतीस साढ़े तैतीस हजार करोड़ का मार्केट कैप हो चुका है। क्या अब जस्टिफाइड है? कंपनी 2000 करोड़ का प्रॉफिट बना रही है एक, एक पूरे फाइनेंशियल ईयर 12 महीने में, यानी कि तो 2000 करोड़ का मुनाफा अगर 10% से भी ग्रो करता है तो दो साल में हो जाएगा वो 2500 करोड़ का। 2500 करोड़ के मुनाफे वाली कंपनी को आप क्या वैल्यूएशन देना चाहोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद उनकी एक इन्वेस्टमेंट है जो कि लगभग 30,000 करोड़ की है।
तो कभी भी होल्डिंग कंपनी को वैल्यूएशन पूरे नहीं मिलते हैं। For an example Tata chemical का ही लूं मैं, तो Tata Chemical का वैल्यू तीन परसेंट वहां तैंतीस हजार करोड़ जरूर है ग्यारह लाख करोड़ के मार्केट कैप से, लेकिन उसको कभी तैंतीस हजार करोड़ की वैल्यू नहीं, उसको पचास परसेंट यानी कि सोलह साढ़े सोलह हजार करोड़ की ही वैल्यू आंकी जाएगी। हमेशा होल्डिंग कंपनी डिस्काउंट में ट्रेड करती है, ये हमेशा याद रखना। मैं ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकता हूं, गोदरेज पे है आपका इंडस्ट्रीज जो है। मैं एक और एग्जांपल देना चाहता हूं, अगर आप मेरे साथ लंबे समय से जुड़े हुए हो तो आपको याद होगा जनवरी 2023 में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी अदानी ग्रुप पे, जिसके बाद अदानी ग्रुप क्रैश हुआ था। उसमें मैंने एक स्टॉक आपके लिए आइडेंटिफाई किया था, सोने का अंडा, वो था अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट का मार्केट कैप उस समय केवल और केवल लगभग अराउंड अराउंड पचास हजार करोड़ पे मिल रहा था अंबुजा सीमेंट का। तब मैंने आपको बताया था ये एसीसी में 50% शेयर होल्डर है और एसीसी का मार्केट कैप चौंतीस हजार करोड़ का है। उस हिसाब से अंबुजा सीमेंट के पास कितना हो गया, सत्रह हजार करोड़, ठीक है जी। और अंबुजा सीमेंट पे अराउंड बीस बाईस हजार करोड़ का रिजर्व्स है, उसको इंक्लूड पच्चीस हजार करोड़ था I think, तो वो सैंतीस हजार करोड़ हो जाएगा। यानी कि अंबुजा सीमेंट का टोटल कारोबार, एसेट पैसेट सब मिला के, फैक्ट्री वगैरह सब मिला के केवल बीस हजार करोड़ का। ये बहुत गलत है। ये मार्केट कैप डेफिनेटली ऊपर आएगा। तब आपसे कहा था शेयर का भाव देख लो, हालांकि पूरा अदानी ग्रुप चल गया वो एक अलग बात है, लेकिन इस तरीके की कैलकुलेशन जब हम करने निकलते हैं तो हमें लगता है यार ये तो हमने क्या चीज पकड़ ली, बट बाजार में वो बिल्कुल काम नहीं करती है। कितनी ऐसी ऐसी कंपनियां पड़ी हैं जिनकी शेयर दूसरे शेयर्स में खरीद उनकी टोटल मार्केट कैप से ज्यादा है, बट शेयर्स नहीं चलते हैं, और ये भी नहीं पता किसको कब चलेंगे कब नहीं चलेंगे। बस फर्क इतना है, अगर चीज चलने लगती है तो हम सब वीडियो बनाते हैं, आप सब देखते हो, आप सब अपने दिमाग में फिट कर लेते हो और शेयर्स को खरीदते हो, लेकिन हकीकत पे नहीं जाते। अभी मैं पहले टाटा इन्वेस्टमेंट की बात, सॉरी टाटा केमिकल्स की बात करूं तो यहाँ पे क्लियरली आप पढ़ भी सकते हैं कि ये मैं रिपोर्ट कहां पे पढ़ रहा हूं, फॉर्च्यून इंडिया पे पढ़ रहा हूं। इन्होंने क्लियरली लिखा है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव के हिसाब से <clears throat> Tata Chemical तीन परसेंट ओन करता है Tata Sons में, जिसकी वैल्यू इतनी आ सकती है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो टाटा पावर दो परसेंट होल्ड करता है, इंडियन होटल्स एक परसेंट होल्ड करता है, और बाकी की Tata group की कुछ कंपनियां भी हैं लाइक टाटा मोटर्स वगैरह, ये भी Tata Sons में तीन तीन परसेंट ओन करती हैं। बट ये क्यों नहीं चल रही? क्योंकि इनकी वैल्यू ऑलरेडी बढ़ी हुई है, काफी बड़ी है मार्केट कैप के हिसाब से। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं, जो भी कंपनी होल्डिंग कंपनी है, जैसे Tata Chemical इस समय Tata Sons में एक होल्डिंग कंपनी है, तीन परसेंट स्टेक ओन, उसको कभी पूरी वैल्यू नहीं मिलेगी। तो इस तरीके से आप Tata Chemical तो ठीक है, बहुत सारे इन्वेस्टर क्या है कि और कैलकुलेशन कर रहे हैं, कहीं कोई लोग गोदरेज में करने की कोशिश कर रहा है, कोई मतलब बहुत सारी ऐसी मार्केट में कंपनियां हैं, मैं पढ़ के नहीं आया तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा, बट मैंने टाइम टू टाइम इस तरीके की काफी वीडियो शेयर करी हुई है।
तो आप उनमें ये मत सोचना कि अब इनमें भी ऐसी तेजी आएगी, उनमें भी। ये क्या है कि मार्केट में देखो, किसी शेयर को बड़े इन्वेस्टर ने चलाना है, उसने कुछ ना कुछ करके चला देना है। हालांकि एक्चुअल में देखा जाए तो यहां से भी Tata Chemical और दम रखता है, बट अभी डेढ़ साल पड़ा है सितंबर 2025 में। कभी भी ये खबर ठंडी होगी, दोबारा सेलिंग आएगी, मार्केट टूटेगा, गिरेगा शेयर, तब ले लेना आराम से, बैठना लेके, कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल में Tata Chemical वैसे ही सबसे सस्ता मिलता है, क्यों? क्योंकि वो होल्डिंग कंपनी है। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटी सी अपडेट थी Tata group से। बाकी कौन कौन Tata group Tata Sons में होल्ड करता है एक बार बता दूं। Highest percentage Dorabji Tata trust के पास है 28%, टाटा रतन Tata ट्रस्ट के पास है 24%, Tata Motors Tata Chemical तीन तीन परसेंट ओन करते हैं, टाटा पावर 2% करता है और इंडियन होटल्स 1% ओन करता है। Cyrus Mistry family led Sterling investment corporation and Cyrus investment नौ नौ परसेंट ओन करते हैं। ये आपके लिए पूरी डिटेल थी। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.